अमेटकर भावाण जो डॉक्टर अमेटकर ने खुद पर्चेज की आली जीज पे लिया उसके अंदर वम्णों की शादियां होती है एक प्लेट डेड़ से लेके धाई जार रुपे मिलती है और कैई वार महां दो दो जार प्लेटें उठती है यानि कैई वार महां में पच् सब्द बार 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 आता है समण और ये सब्द जो समण है ये बहुत सारे लोगों को समझ नहीं आता ये इतने लोगों को समझ नहीं आता कि अगर आप किसी व्यक्ति से जो वमण नहीं उससे पूछोगे कि आप क्या हो तो वो दुनिया भर की बात है तो बताएगा जगे बताएगा कोई जातवात जो जवर्जिस्ती चिपकाई होगी वो बतादेगा वर्ग बतादेगा काम बतादेगा धंदा बतादेगा पर समण्स है वो यह उसे पता ही नहीं और उसकी तो बात छोड़ो जो साधन आदमी है जो बहुत बड़े-बड़े ग्यानी है जिन्होंने दिन्नाद सेलेबिटी है यूटूब पे सरकारों को और मंत्रियों को गाली देते रहते हैं जो दिन्नाद किताबें पढ़ते रहते हैं जो दिन्नाद दिन्नाद चर्चार विश्टेशल करते रहते हैं जिनके नाम के आगे पीछे डॉक्टर, डीलिट, प्रधान, प्रोफ बनते हैं और इनसे भी बढ़के वो जो पत्रकार हैं जो दुनिया को खोदते रहते हैं कि एक सब्द को खोदते रहते हैं वो भी समढ़ सब्द को नहीं जानते किसी को भी पूछो गए कि ये क्या बात है क्या नहीं है तो वो एक ही कहता है अरे ये भी कोई संग्ठन होगा औ जादा बोलते हैं तो संग्ठन की पैचान के लिए कहता है अरे वो फलाना एस पी परिहार उसका समर्संग, अरे वो फलाना योगंदर उसका समर्संग, अरे वो फलाना कटके रमेश उसका, मतलब जहां जहां लोग ज़्यादा काम कर रहे हैं तो उनी के नाम से संग्ठन बना संग्ठनों के पीछे संग भी लगाए हुए है सिक्चक संग पलाना संग मुलनिवासी संग बहुजन संग पिरतालित संग महिला संग विध्यार्ती संग चात्र संग यह बहुत साई लोगों ने लगा रखे हैं मतलब सभी तरह के लोगों ने लगा रखे हैं जो भारत में हैं क्योंकि इतने सारे संग्ठन तो अलगलग नाम भी चाहिए तो संयुक्त राज संग और भादकर्ण राज संग और बुद्धन सरणंग गच्छामी जो बोलते हैं संगं सरणंग गच्छामी उससे परेरित होके लोगों ने पिछे संग भी लगा दिये पर काम संग्ठन काई क आरते हैं इसलिए हमारे प्रचारक को हमारे प्रसारक को सबसे पहले समण सब्द के वारे में समझाना चाहिए और संग के वारे में समझाना चाहिए सीथे सीथे उसको दस गोल्टन नियम नहीं बताने चाहिए क्योंकि पहला गोल्टन नियम है केवल समण और आपने खुद जानते हो कि अब हम समढ़ है जो लोग यहां है पुराने वो जानते हैं तो उनको लगता है अरे सामने वाला भी जानता है कि वो समढ़ है पर अपनी स्तिती देखो अपनी स्तिती समझो कि जब यहां सुरू में आये थे अभी तो पुराने हो गए बहुत सा तब समर्संग के वारे में नहीं पता था तब समर्संग के वारे में समर्संग की जानकारी नहीं थी तो यहां से सीखी यह बहुत सारे विद्वान है जो अलग लग किताबों से बताते हैं कि समर्संग क्या है क्या नहीं है तो समर्संग की जानकारी को अच्छी तरह से रट ल कि जो वमण नहीं है, वो समण है, भारत में, पर हम वमण का जिक्र नहीं करते, पर एक लाइन में समझाने के लिए कर लेते हैं, क्योंकि अगर comparative करें, तुलना अत्मक अध्यन करें, एक दूसरी की तुलना करें, तो जल्दी समझ में आ जाता है, यह काला है, यह गोरा है, तो किसी को अगर काला समझ में नहीं आता है तो गोरा दिखा दो तो काला समझ में आ जाता है एक काला आदी में दिखा दिया गोरा दिखा दिया तो समझ में आ जाता है कि अच्छा इसको गोरा बोलते है इसको काला बोलते है या किसी को बोल दिया कि यह हरा है और यह लाल है और दिया तो फिर उसको समझाना नहीं पड़ता वरना लाल लंग को कैसे समझाओगे अगर किसी को दिखाओगे नहीं तो लाल लंग नहीं समझा सकते पर उपमा ही देते रोगे तुलना ही करते रोगे तो तुलना आसान होती है पर डेटेल में समझाना हो तो समझाने के लिए उ अपने उत्थान के लिए हमारे उत्थान के लिए अपने समाज के उत्थान के लिए वो सारी की सारी मेहनत जिन लोगों से अगेश्ट में थी यानि कि जब हम अपने उत्थान की बात कर रहे हैं तो जायशती बात है कि हमारा कहीं उत्थान की बजाय पतन हुआ पड़ा है और पतन हुआ है तो पतन के कारण है और पतन करने वाले कुछ लोग है तो पतन करने वाले कुछ लोगों का कल्चर है संस्क्रती है या पाली में संखती है तो वो जो संखती है उन लोगों की जन्होंने हमारा नुपसान किया है उनको जो बोला गया साहिते के अंदर डॉक्टर अ हमारे नहीं है संस्कत के हैं संसकारित हैं चेंज किये हुए हैं औरिजिनल सब्द है बमण संखती तो हमारी संखती पहले है पुरानी है हमारे बाद में वम लोगों की विप्रिद लोगों की आई है तो हमारी जो संखती है उसको किताब में बोला गया सिर्मन संसकती यह संसका में बोलेंगे, अपनी भासा में बोलेंगे, तो सिर्मन की बजाए इसको बोलेंगे समण संखती, तो समण सब्द कोई नया नहीं है, कोई अचानक से आया नहीं है, कोई पैदा करके नहीं है, कोई बनाया नहीं है, औरिजिनल सब्द है, किसी देश में जब कोई आदमी बहार जाता है तो अपने देश को कहता है कि मैं इटेलियन हूँ इटली से आया हूँ तो इटेलियन का मतलब मेरी जो नागरिकता है यहां का वो निवासी है वो इटेलिक है इटेलियन है तो बताता है तो समण लोग जब यहां से बाहर कहीं जाएंगे या जाते थे पराने समय में तो भारत यह नहीं बोलते थे, भारत तो सद बाद में आया, बुद्ध के बाद, वो बुला करते थे हम समण हैं, समण का मतलब हमारे सारे लोग जितने समण हैं तो हमारी राष्ट्रेता पहचान रही है, और बाहर के लोग पूछा करते थे आप कौन, तो बाहर के लोग समझ हमारे विपरीत, हमारे उल्टे लोग, हमारी संखती के, हमारी सभ्था के, हमारी संस्क्रती के, हमारी कल्चर के, हमारी रहन सेन के, हमारे रंग के, हमारी कद कार काठी के, हमारे काम काज के उल्टे लोग, तो उल्टे लोगों को वम कहते हैं, तो हम नहीं नाम दिया वमन, वमन नाम बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है, बुद्ध के साहित्ते में तो मिलता है, समणा और बम्ला, पर उससे पहले साहित्ते में जाओगे तो है नहीं क्योंकि वम लोग बहार से आई हुए लोग हैं, पर समणा समणी मिलते हैं, इसलिए बोलना हूँ आपको, क्योंकि अगर आप साहित्ते में जाओगे, तो समणा का समणी मिलेगा, यानि समणा है नर और समणी है नारी, और समणो है, और समण संखती है, सामणेर है, बहुत सारे समणा के सब्द हैं, बहुत सारे हैं, पर बमणा का बमणी नहीं मिलता, यानि के महिला नहीं उनके साथ में, बमणी कहीं नहीं मिलता, आज भी भासा में, ब्रहमन सब्द, यानि संसकाई सब्द ब्रहमन तो है, बमण तो है, पर ब्रहमन नहीं मिलता, यानि फीमिल नहीं मिलती, इसका मतलब culture ये बताती है, लेंग्विज ये बताती है, कि वहां से नर ही आए है, नारी नहीं आई है, अगर नारी आई होती, तो बहुत सारे सब्द होते, और पाली भासा ये बताती है, कि बमण का बहुत ज़्यादा सब्द नहीं है, क्योंकि जैसे समणों के बहुत ज़् है इसका मतलब उनकी पूरी संकति है उनके काम काज के सब्द है सारे तो बमण अगर यहीं के होते तो उनके बहुत सारे सब्द होते जैसे कोई व्यक्ति अगर यहां अमरीका से आए अमरीका तो अभी बना है जल्दी में अमरीका से आए तो उसके सब्द बाद में भनेंगे डवलप होंगे पर अगर वो सद्यों से यहीं रह जैता यहीं का मूर्न निवासी होता तो फिर उसके बहुत सारे जरम जात वहीं का होता है और लोग भासा में आम भासा में जिसका जिक्र नहीं होता या कम होता है वो व्यक्ति बाद में आया हुआ होता है सारे भासा के जो साइंटेस्ट हैं उनसे पूछ लो और उनसे क्या पूछना है आज आगर आप यह देखोगे कि कुछ समय पहले तक हमारे हैं कम्पूटर को जानता नहीं था मोबाइल को जानता नहीं था इंटरनेट को जानता नहीं था मोबाइल बैंकिंग को जानता नहीं इबीम कोई जानता नहीं था, एटीम कोई जानता नहीं था, पेटीम कोई जानता नहीं था, अभी आएं सारे सब अब जानते हैं, तो इनकी उमर जादा नहीं है, इसलिए इनके सब्दब बनने सुरू हुए हैं, और जैसे जैसे समय बीताएगा, यह सब्दब बनते चले जा पहले क्या चीज थी और अब क्या चीज है तो किसी को से जब बात करोगे समरसंग के वारे में तो उसे ये बताओगे कि भारत के आज के भारत आज समय भारत है उसमें 16 महाजनपदों का संग था यानि 16 बड़े बड़े छेतर जिनको हम स्टेट बोला करते हैं उसमें महाजनपद जनपद का मतलब है जहां जन के पद हो पद माने पैर भी होता है और जन माने आम जन हो गया और महा माने बहुत ज़्यादा तो बहुत ज़्यादा जहां लोग रहते थे उस बड़े छेतर को महाज इसी को बोलते हैं यही महावारत है बाद में छोटा भारत रह गया क्यों कुछ एरिया चले गए तूट गए उसमें नहीं समाल पाए बाद के लोग जिनों ने उस पर कबजा किया तो यह सारे लोग जितने भी थे यह सब के सब समण लोग थे इनकी दो व्यवस्थाएं थी ए राजस से करके बोला करते थे राजा की विवस्था क्योंकि जो गण होते थे उनमें तो कोई टेक्स वैक्स देता नहीं था वो तो सामी कुरूप से बैठते थे ना कोई चंदा ना कोई धंदा पर राजा सेना भी रखने लगे बाद में और बड़े महलों में रहने लगे पराणी भासा में बली है सका नाम तो बली देनी पड़ेगी तो बली देनी का मतलब है टेक्स द्राब पड़ेगा यही बली बात میں जाके जब वomन लोग आए तो वो बली लिया करते थे जब नहोंने गैंग बना लिए तो बली में जानावर ले लेगे, खेत लेगे, खल मारने के किसे तो बहुत बाद में आये हैं आदमी को बंधुआ मज़ूर बना दिया इसका मतला आदमी हमारा टेक्स में चला गया ये बाद की पिठा रही हैं तो समढ जो सब्द है वो इतना प्राचीन पुराना है कि उस समय कास सिस्टम नहीं था कोई भी जिक्र कर सकता है को हम कहीं तक भी जाने को त्यार हैं कोई ये प्रूब कर दे बुद्ध के समय या सोक के समय या सोक के बहुत बात तक भी कहीं जाती पिठा रही है या कास सिस्टम जो आज भारत में चलता हूँ रहा है क्योंकि भारत हम ये सम्विधान में भी कास सिस्टम बना है कास सिस्टम तो समण संग के अंदर, यानि हमारी लोगों का जो संग था, जो चुटे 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 टुकडों में बड़े राता अलग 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 कर गे, आने जाने की सुपधा ने थी, पर समण संग के नियम सभी जी कर चला करते थे, उस समय खाली संग बोला करتे कि हम लोग संग हैं समण हैं तो कोई अमरीका के अंदर आदमी से अगर आप पूछוגे तो भई तुम कौन हो पढ़ास का दमी पूचेगा तो यह नहीं कहता कि मैं अमरीकन हूं क्योंकि जो पूछ रहा है वो भी अमरीकन है और जो बता रहा है तो कहाँ काँ चाही सकती है तो अमरीका से आया तो इंडिया में रहेखे बताएगा अमरीका से आये पर अगर अमरीका में रहेगा तो दो महले का नाम बताएंगे अपनी कलोनी का बताएंगे पर यह नहीं कहेंगे कि मैं अमरीका से आया हूं क्योंकि दोनों अमरीका में हैं वैसे ही समण लोगों ने कभी आपस में यह नहीं कहा कि हम समण एरिया से आये हैं या हमारी नागरिकता समण हैं क्योंकि दोनों ही समण हैं और वमन सब्द भी हमारा है जो हमने बहार के लोगों को दिया है बात में संस्कायत भासा की गई बहार के जो लोग आये थे उनको उनके पास में बहुत सारे सब्द ऐसे थे जो हमारे याँ नहीं चलते थे आधा शे, आधा सटकॉन वाला शे, पूरा शे, पूरा सटकॉन वाला शे, आधे रहे, जो आधे रहे हैं, हलंत है, और दो तीन सब्द और हैं, जैसे त्रे है, गे है, श्रे, जो स्री वाला स्री है, वो, ये सब्द हमारी भासा में नहीं रहे, एक दो सब्द हमारे गायब भ हो गए जैसे अंग वाला जैसे हम SING लिखते हैं तो SING में UNG की आदा आती हो पर बिंदी के साथ में अभी हम बोलते सिंग हैं पर लिखते सिनह हैं तो क्योंकि ने की आवाज बिंदी लगले लगा रखी हमने ये बिंदी अगर आगे लगेगी तो सिंग बोला जाएगा वलकर सिहंग बोला जाएगा तो ये जो अंतर आया इस अंतर की वज़े से हम अपने समढ़ सब्द को भूल गए या हम से भूला दिया गया और भूलने के साथ साथ उन्होंने हमें एक नया सब्द दिया अपनी भासा में जो वह बहार की भासा थी जिसमें शे एरिया से आये और वो ठंड में शेय शेय करते रहते थे मतलब उनकी automatic शेय की आवाज निकलती है ठंड में ठंड से कापने से शेय की आवाज जाद निकलती है शेय शेय करते रहते हैं उसको वो भासा में जो कमपन बोलता है उसको sharing करके बुला करते हैं तो उससे शेख और वहां कही तरह एक शेख चलते हैं तो ये सर्मन बना दिया समर से से मन बना दिया कोई परिशानी नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं पर अर्थ बदल दिया समर लोग जो होते थे वो मजदूर नहीं होते थे किसान होते थे वो डॉक्टर होते थे जीवक जैसे वो सुदत्त जैसे बैपारी होते थे बुद्ध जैसे महागुरु होते थे समराट असोग जैसे समराट होते थे चंदगुप्त मौरे जैसे विशाल आकरम के राजा हुआ करते थे सैनापती थे, सैना थे साइंटिस्ट थे इसी थे, इसी माने जो वैग्यानिक थे वैग्यानिक थे पर वो याचक नहीं थे याचक मतलब मांगने वाले नहीं थे बिकारी नहीं थे और जो वमण लोग थे कि उन्हें कोई काम नहीं आता था, वो सिर्फ याचना करते थे, याचक थे, मांग के खाते थे, वो बड़े फक्र से कहते हैं कि हम याचक हैं, कहानिया भी सारी यही बताती है, कि एक गरीब याचक ब्रहमन, किसी समण के दरवाजे पर खड़ा, याचना करता है, कभी कोई कह मीन पर आग जलाई और सो गए खा गए, कहीं से फलवल तो लिया, को जानवर आवन पकड़ लिया, मार के खा लिया, यह उनकी जीवन होता था या मां के लिया, तो समण लोग का जो इत्यास है, वो बड़ा जबर्स तरहा, पर जब इसको समण से शिर्मन कर दिया, तो इसका दाता है, यह सरम दानी है, यह सरम जीवी है, यह सरम से बहुत सारे सब्द निकाले गए, पर पाली में श्रै नहीं है, सरम सब्दी भी नहीं है, सरमक भी नहीं है, स्रैमिक भी नहीं है, परिसरम भी नहीं है, आसरम भी नहीं है, क्योंकि स्रै कोई है यह नहीं सब्द, पाल हो जाता है समर्करते ही बुद्ध बंजाते हो डॉक्टरमेट कर बंजाते को पैरियर बंजाते हो आपर राजया बन जाते हो पूरा खांदानाब खाते हैं हम श्रम करते हैं श्रम अरे भाई श्रम नहीं करते हो आप आप तो अपनी सल्तनत को खो के बैठे हो इसलिए श्रम का या श्रय का कभी इस्तमाल नहीं करना कभी नहीं करना यह हमारे हैं नहीं तो समण करना है पर अपसोच इस बात का है कि बार बार बताने के वो बड़े गुमान में है कि बड़ा सब कुछ जानता है पर वो क्या जानता है जो वर्मन उसके सब्द में मुह डालता है मुह में सब्द डालता है वो ही जानता है हर रोज उनको एक टार्गेट मिल जाता है हर रोज उनको एक काम मिल जाता है वो उसमें उलज जाते है क्या क उस जो Ambedkar Foundation था उस Ambedkar Foundation को modified करके वहाँ पर auditorium बन गया और बहुत बड़ी है Dr. Ambedkar की statue लग गई वो Ambedkar Foundation का है पर Ambedkar Foundation तो government का है Ambedkar Foundation government of India के अधिना आता है government of India वहाँ पर अपने हिसाब से officer को लगाती है और rule बनाती है तो government है rule बना सकती है कोई आपकी कोई दादागरी नहीं है वहाँ पर बेसक वो Dr. Ambedkar का auditorium है बेसक वो Ambedkar Foundation है पर आपकी दादागरी नहीं है दादागरी government of India की चलेगी तो उसको कराया पर देते हैं वो लोग आप ले लो आपको मिल जाएगा तो उन्होंने अपना किराया देगा वहाँ पर तो अपना function करेगा तो अपने अराद्धे का करेगा अपने उपासक का करेगा तो अपने अराद्धे का काम मिल जाता है, ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया, अरे आपकी बपोती नहीं है, गॉर्मेंट आफ इंडिया में पूरे देश के लोग का हिस्सा होता है, आप जब किसी मंदिर में, किसी धरम साला में कराये पर लेते हो, आप जब किसी धार्मी के सलों कराये पर लेते हो, तो उन इतराज करते हैं, वो तो कहते हैं, हम ने किराया लिया है, आपको 8 स्थचाहँ में किसी बहुत लगा खुश lorsquी का विगा हो, अधिर है क्राया नहीं दोगे, तो हम चिल्लाएंगे, दिल्ली के ज़ितने भी आडिटोरियम हैं वो हर किसी को मिलते हैं हर किसी को मिलते हैं अमेटकर भावाण जो डॉक्टर अमेटकर ने खुद पर्चेज किया ली लीज पे लिया उसके अंदर वमणों की शादिया होती है एक प्लेट डेड़ से लेके धाई जार रुपए में मिलती है और कैई वार महां दो दो हजार से बार्ट लेते हैं वहाँ पे सीजन में शादी के सीजन में फाफ-पाइस सच साथ क्रोड रूपए आता है तबी को हिसाब नी पुब्ली को कुछ नहीं तो जो जिन लोगों को जो लोग महां किरायर दियते हैं उनको पैसा देते हैं अब वो शादी के आपके साब साथथ लगाएगा आपके डॉक्टर करके गाने थोड़ी गाएगा या तो आप पैसा लो मत डॉक्टर अम्बेटकर की जगे है तो डॉक्टर अम्बेटकर के लिए ही होनी चाहिए तो डॉक्टर अम्बेटकर के भवन पर तो कोई अतराज नहीं करता वहां तो ना मीडिया का हाथ चलता है ना मीडिया का पैन चलता है ना किसी का मुँख खुलता है पर वो जो गौर्रमेंट ओफ इंडिया की, सेंटर गौर्रमेंट ओफ इंडिया की जो जगे है, जो सबके लिए है, उस पर दुनिया भरके काम पर लगे, ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया, वैसा कर दिया, तो भाई, अपनी तरबी देख लिया करो कभी, इसलिए बार-बार-बा जाता है कि हमारे जो लोग हैं, वो नहीं जानते कि क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा है, समण सब्द को मीडिया का कोई आदि नहीं जानता, समण सब्द को हमारा कोई इंटलेक्शन नहीं जानता, समण संग हमारा संग है, इसको कोई बुद्धी जी भी नहीं जानता, इसलिए आ आदी जंग जीत जाओगे तो कुछ लोग समझ भी गए हैं जो नेता टाइप के लोग हैं उनको समझ में आग पर वो वो बने हुए हैं जैसे गुलगुले खा के मुझ बंद के लेते हैं बोलना नहीं है क्यों नहीं बोलना है अरे अगर बोला तो लोग पूछेंगे भई वो नहीं बता है तुमने क्या बावा साब को पढ़ा तुमने क्या बुद्ध को पढ़ा तुम दुनिया में बोलते रहते हो सर्मन संसकती है और ब्रहमन संसकती है तुम ब्रहमनों के सब्दों को लेके घुम रहे हो उन्होंने तुम को सर्मन सब्दों बोला तो उसी को है और जो बावा साब ने बोला कि सुल्वा वॉल्यूम पाली का पढ़ना है, वो तुमने पढ़ा नहीं, तो लोग कैंगे रिफ तुम कैसे नेता हो, तुम कैसे जागनती करने वाले हो, तुम कितने समझदार हो, तो कहीं बेफकूपना बन जाए, इसलिए वो चुप बैठे हुएं, जान के चुप बैठे हुएं, पर कोई गुरोध नहीं करता, कोई आता नहीं, कैयीं उने तो चुप चाप अपने सिर्मन के समझदार कर दिया है, अच्छा किया, चलो देर आए दुरूस्त आए, जो सिर्मन चला रहे थे, उन्होंने समझदार कर दिया है, पर महराष्ट के अंदर हमने वहां पर, बात उन्होंने हमें टाइम दिया और बड़े अच्छे लोग हैं महाराश के बहुत बड़े आएं वहां आमने स्रमर संगी बात रखी और भी स्रमर संगी गए थे उन्होंने भी बात रखी वहां आमने स्रमर गंत भी दिये महराज़ के लोगों में बड़ा जजबा बड़ी जानकारी वो बहुत साई लोग बात में मिलने के लिए हैं और उन्हें कहा जी हमाई तो आँखे खुल गई हमें तो पता नहीं था कि हम अपने सबसे पुराने संग के मालिक हैं और हमको तो ये पता है नहीं चला कि बुद्ध ने जो हमें बारवार कहा है संगं सरणंग अच्छामी ये अपने समर संग में जाने के लिए कहा है हम तो सोचेते भिक्कू संग में जाने के लिए कहा है पर आपने जब बताया कि भिक्कू संग में तो यह जानकारी आपने प्राइम पहली जानकारी यह पहुचानी है कि समण क्या है संग क्या है बहुत साथ लोग कहा था अरे यह समण कहा से आया तो हमारे बहुत सारे विद्वान ने बता दिया यह देखो भई मैगस्तिनीज की किताब देखो इंडी का इसमें समण के वारे बुद्ध का इसमें कितनी वाजिकर है कि समन संग का गाया गयां कि देखो भगवान बुद्ध किया कहते हैं कि संग कितना powerful आथ क्या होता है और他们 संग को सलाम करते हैं संग को namastet करते हैं संग को namami करते हैं तो सब लो 가져 देख रह verein है जे तो हैतियासिक साथ्चे हैं इसमें तो बात ही नहीं और चलो अगर कोई आदमी ये कहता है कि वो एथियासिक साक्षा को नहीं मानता हिस्टोरिकल पुरूफ को नहीं मानता हम तो फिर भी तैयार हैं तो हम उससे सिर्फ एक बात पूछते हैं भई आप ये बताओ कि आप हो कौन जातियां तो बात में बनी है तो जाति का जिक्र तो हम करते हैं वैसे भी हमारा रूल बना हुआ है जब कुछी है नहीं तो इसका जिक्र क्या करना बावा सामने मना किया है इसका जिक्र मत करो ये खतम है तो बात खतम हो गई अब आप बताओ कि आपकी पहचान क्या है जाति की पहचान आप ये मानते हो ना कि जो ब्रहम्ण आया वो बाद में आया और हम यहां के पुराने हैं तो इस बात को सम्मानेगे यह वो मूल निवासी वाले जितने भी लोग है वो भी मानते हैं और जो अरज़रक समाज वाले हैं वो भी मानते हैं और जो छुट भाई है दो दर के पाए जाते हैं तो ब्रहामनों के आसपास जो लोग रहते हैं उनको क्या कहते हैं वो पूरे देश में जो एका एका दुका दुका आज में रहता है दस्यार में एक रहता है उसको तो आप ब्रहामन के नाम से जानते हो यह केल का ब्रहामन यह तमिलनाडू का ब्रहामन यह करन करेगा जाती वाती फला अरे जाती की बात मत करो ना जाती तो बहुत बात में यागे बनी है अब की है नहीं पता वो पता पहले क्या थे तो सर खुजाता है दिमाग खुजाता है किताब में ढूनता है कुछ नहीं मिलता नला नला खाली-खाली मैदान क्या किसीने कुछ बता कर देगा तो अपने आपको सर्मण का समण कर देगा तो एक अगर कही रहता है तो उसके पास जो हजारों लोग है तो आटोमेंटिक समण हो जाते हैं समण के अलावा को तीसा सब हमें बता दे कि हम यह हैं तो हमान जाएं जब संकती दो बताई हैं महापुर्शों ने लिखे सब बताई हैं तो तीसी तो कोई है नहीं तो इसका मतलब हम सारे हैं तो फिर एम उससे यह पोश्ते हैं अरे नादान निन्यता हमारा अगुआ हमारा इतना बड़ा आदमी तु यह बता तूज़े जानकारी है कि जो केरल का ब्रहम्ल है तमिलाडू का ब्रहमन है, कनाटक का है, उडिसा का है, जो बिहार का है, बंगाल का है, ऊपर चले जाओ तो उधर हिमाचल प्रदेश का है, उत्तर प्रदेश का है, गलवाल का है, राइस्थान का है, पंजाब का है, हिमाचल प्रदेश का है, ये सारे ब्रहमन एक नाम से जान कि पहुआ हैं नहीं जिनकी पहचान हमने दी है और तू घ्देगे बचे अपनी पहचां नी जानता तो सवे हुई आदमी तो बाबा। साप में पढ़ालेता है右 में नंन भाल की ना कशन यू हो फॉंक्ड सून भॉंकर था हूई नों उन्यूज्य गाक्तार पहले i7 में हैं, पहले हमारी है, तो हम सारे के सारे समण हैं, और हम लाखों में हैं, करोडों में हैं हम, बस वही लोगों का पुराना जो संग है, वो समण संग है, और ये संग हमारा समण है, तो समण सब्द पे ही आपको ठकना है, और समण संग को ही बताना है समण संग को ही एस्टाब्लिस करना है समण सब्द को एस्टाब्लिस करना है जब आप समण को एस्टाब्लिस कर दोगे समण पे बहस कर लोगे समण पे पुरातर कर लोगे और समण को उसको बता दोगे और उससे golden नियमों के बारे में जानना चाहेगा, फिर वो आप से पूछेगा कितने लोग जोड़े हुए हैं उसमें, कितने नहीं हैं, कहां कहां काम चला हैं, कैसे चला हैं, क्या नियम हैं, क्या नियम्छा वो बात की बात है, उसके लिए आप samosーい गंत दे सकते हो, फिर बाद में बता सकते हो पर कोसिस ये करें कि जितने भी यह लोग जड़े हुए है कि वो समढ़ सब्द पर detail में बात करें समढ़ जानकर इप detail में बात करें और कहीं अगर ठक जाए सवाल का जवाब ना है तो ये वीडियो देख लें और अगर वीडियो भी ना देख पाए तो किसी समढ़ संगी को फोन कर लें और ना भी फोन कर पाए तो आठ बज़े यहां आ जाए पर समढ़ सब्द को आपने बार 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 बताना है और ना किवल बताना है अपने पती को बताना है, अपने दादा दादी को बताना है, अपने रिजदारों को बताना है, अपने दोस्तों को बताना है, और समड गंत का दान करना है, दान मतलब देना, दान माने होता है देना, तो देना कैसे है, यह तेरे रुपे 60 पैसे का है, ज्यादा बड़ा नहीं है, इस समड़ सेवा के अंद खुला हुआ है वो सेवा करते हैं सबकी फिरी में जितने का आता हुतने का बांटे हैं बहुत बढ़िया काम करने हैं वो अपना नंबर डाल देंगे यहां पे सब डाल देंगे आप उनको बोलो के डांक द्वारे भेजें तेरे रुपे साट पैसे का है आप सो किता मंगाऊगे तो सो सवासु रुपे डांक के लगते हैं वो पंदरे सु रुपे में आपकी घर आ जाएगा पंदरे सु रुपे का दान आपने डॉक्टर अंबेट करके जरन दिन पे गिफ्ट के रूप में लोगों को करना है और लोगों से कहना है ये लो समण गंत का एक गंत ये हमाई तब से डॉक्टर अंबेटकर के बथडे पर आपको गिफ्ट है ये बथडे गिफ्ट है ये बावासाव अंबेटकर ने भेजा है और उनको दे दो क्योंकि बावा साव अम्बेट का महा समन है बुद्वी महा समन है एक महा समन का गिफ्ट समन को जाना चाहिए तो उसमें समन संगी जानकारी है जो मैंने बताई है वो है और भी जानकारी है तो वो जाएगी उसके अंदर तो आपको ज्यादा नहीं चिलाना पढ़ेगा किताब से काली जो गंत है उससे काम हो जाएगा तो प्रण कर लें कि इस बर्थ डे पर आपको बावा साब के जनन दिन पर उनके जनन दिन का उपहार लोगों को समण गंत के रूप में सो समण गंत सो घरों में जाकर देने हैं आप अपना नाम लिखके दें अपन फोन नमबर लिखे दें ताकि वो आपको कॉंटेट करने और प्राल करने के हर अरत में सो समलगंत कम से कम देने हैं कम से कम वाइसे तो जिसकी छमता है दो सो दे पांसो दे हजार दे दस जार दे एक लाग दे क्योंकि 120 क्रॉल लोग हैं इतने 120 क्रॉल लोगों को समलगंत पंदे सो तीन हजार रुपे खर्च कर सकते हैं क्योंकि करने चाहिए हर महीने करने चाहिए यह हमारा कर्तबे से हमारे जान बचेगी इससे हमारे जानकारी बढ़ेगी हमारा परिवार बढ़ेगा समनों का संग बढ़ेगा क्योंकि यह काम बहुत तीस से चल रहा है और अल महिलाओं की संगती है मुंबई भी घूमिये साथ आठ तारी को मुंबई घूमने का काई करम है जिनको मुंबई घूमना है वो साथ को पहुंचे सुबह जिनको मुंबई नहीं घूमना है खाली संगती अटेंड करनी है वो नौ तारी की सुबह पहुंचे साम को बापिस हो ज चल रही है अभी हाउस लगेगा तो जो संगती उसका नियम पास कराने के लिए एजंडर लेके आएंगे बागी संडे संगती लगाता लगाता लगा रहे हैं दिल्ली में सफलता पूरबक दो लगी है और हिसार के अंदर तो मेरे खाल में 58 लगी अपके या 59 उनका तो साल से उपर चल रही है तो हर संडे को नियमित बैठते हैं और भी जगे नियमित बैठते हैं बरली में बैठते हैं यहां भी बैठते हैं और उधर बिजनौर में तो कई सालों से बैठ रहे हैं महाराष्ट के अंदर कई जिलों में बैठ रहे हैं तो संगतियां लगानी शुरू क थी फिर जुड़ेंगे क्योंकि हम जिद्धी हैं और अच्छे काम के लिए जिद्ध होनी चाहिए जो जो लोग जुड़े हैं वो वो लोग सफल हुएं जो जो लोग नहीं जुड़े हैं वो लोग मारे गएं खतम हो गए उनकी निसलें खतम हो गए इसलिए जुड़ना ही ज और अगर मेरे इस वक्त में कहीं कोई उचनीच होई है, किसी को कोई अपमान या कोई सब्द गया है, या कोई बुरा लगा है, तो मैं उससे माफी मांगता हूँ, मुझे माफ करें, तीन बार मैं माफी मांगता हूँ, संगनमामी, संगनमामी, संगनमामी. आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हीं की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामी संगं सरनं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी दूतियं पी धम्ममर सरनं गच्छामी भूतियं पी दम्मं सर्णं गच्छानी, भूतियं पी संगं सर्णं गच्छानी, ततियं पी बुद्धं सर्णं गच्छानी, ततियम् पी गुतं सर्मं कच्छामी, ततियम् पी दम्ममर्सेनु गच्छामी, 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 ततियम् पी जंगर्सेनु पिसन्दं सर्णं तर्शामी साथू, साथू, साथू